नागदा निसमीब ग्राम लिकोडिया का किसान बाबुलाल अपने हक के लिए भटक रहा है प्रशासन द्वारा ली गई उनकी जमीन पर पी डव्यूडी ने मलमानी कर रोड का निर्मान बिना किसी अनुमती या मौाफ़ा दिये कर लिया है जब बाबुलाल ने इसकी शिकायत की तो उन्हें मुआफ़ा देने के लिए कहा परन्तु आज तक उन्हें मुआफ़ा नहीं मिला और वो मुआफ़े के लिए भटक रहे हैं आखिर कियों अपनी ही जमीन के लिए लड़ रहे है बाबुलाल को इतना संघर्श करना पड़ रहा है क्या इस देश में कानून नाम की चीज नहीं है जाहिर है कानून तो है लेकिन वह अधिकारियों की मुठी में बंध है इसलिए ये लोग खुल कर मनमानी करते हैं पाओ जी ये जो जमीन इनों की पीड़ डी ने जो ली है तो आपको ध्यान में है पूरी ये जमीन इनकी जमीन ये प्यूड़ में जमीन पूल ध्यान है कि जमीन हमारी है जो जिसने केस लागा है उसकी जमीन है तोर केस लागा अब ये प्यूड़ ली या शाशा ने ली या आपके माता जी भी गई आजी तो वह मार है आपने इन लोगों के लिए आवाज उठाई मार उनों एप सुचना थोड़ी बोली ते रोड़ बना रहे नियम के अनुसार ग्रामीनों को और जिस की जमीन ले रहे हैं जिस किसान की जमीन ले रहे हैं उसको सुचना होना चाहिए जो उन्हें ने खंबे लाट ये ने ने दोनों तरफ खंबे लगाई यह नहीं बोला था कहम रोड बना रहे हैं कि अधिल मिला कि आपके पुरी निगाम है कि बाबुलाज जी को इनकी जमीन लेते समय कोई सुचना नहीं दी इनसे बाद बीनुकि तो इनकी अकेले की जमीन है यहां पर इनकी जमीन ली इस रोड पे खाली अकेले हैं नहीं तो हमारे दादी जी के उपर लिखा हुआ थी प्येस्टू पीड़्यू अब बिना सुचना से बनाया साब मेरे तोड़ी गई थी कोई पटवर साब यात्रा पे थोड़ी गई थी देंटा पूचे इनों ने बिना नुमती से हमारे यह रोड बनाया यह बता रहे के पड़्ान मन्त्रि में इधर से क्वार्य पड़्यू और बता रहे पी ड़ी तो डोह के मेरे तो जमीन पी ड़्यूटी में गई आप साब तोम होज़ा दिलाएंगे यह बात सही है क्या इन बात इनके हुई वगा हें हमारे सामने दियुक्त है इनकी जमीन के यह हमें चैनल तो इनकी जमीन जो एक दोतें साल चार साल से पहले आया थे जो बोले थे कि इस रोड़ का मुवाजा मिले गाइब ताएंट कुछ भीन मिला कि इनकी रोड पे जो है पर ने कारी किया है मतलब हम यह पूछना जा रहे हैं उसके लिए कारवेध चाहर है तो पी डबली ने नागदा से दोपर नियूस के लिए संजय श्यार माखे रिपोर्ट